नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं One India मैं हूँ क्रशान शर्मा भारत बनाम इंग्लैंड के बीच हडिंग लेके मैदान पर चल रहे तीसरे टेस्ट के चौथे दिन भारत को चेतेश्वर पुजारा के रूप में बड़ा जटका लगा है चेतेश्वर पुजारा अपने ओवरन नाइट स्कोर याने की 91 रन बना कर वापस पवेलिन लट गए है पुजारा को ओली रोविंसन ने पगबाधा आउट करके अपना शिकार पनाया है पुजारा खेल के चौथे दिन एक भी रन नहीं जोड़ पाए और LBW आउट हो गए ऐसी उमीद लगाई जा रही थी कि पुजारा आज अपना शतक पूरा करेंगे लेकिन वो ऐसा करने में नाकामयाब साबित हुए सिर्फ पुजारा ही नहीं बलकि इस पारी में अब विराट कोहली और अजिंके रहाने ने भी अपना विकेट गवा दिया है भरते कप्तान विराट कोहली ने शांदार तरीके से अपना अर्दिश तक पूरा किया लेकिन 55 रनों के स्कोर पर अपना विकेट खो बैठे विराट कोहली का विकेट भी ओली रोविंसन के हाथ लगा उन्होंने कोहली को जो रूट के हाथों कैच आउट करा कर पविलियन वापस भीज दिया है इसके अलावा भरतियों कप्तान अजिंके रहने इस पारी में फिर से नाकाम्याब साबित हुए और सिर्फ 10 रन बना कर अनुभवी एंडर्सन का शिकार हो गए आज पुजारा और कोहली से काफी उमीदे थी कि वो भरत को और रन्स बना कर दे मगर इंगलिश के इन बाजों ने शांदर तरीके से वापसी करते हुए दोनों खिलाडियों को आउट कर दिया बता दे कि पुजारा और कोहली के बीच 99 रनों की साज़ेदारी हुई अगर बात करे भारत की दूसरी पारी की तो भारत अपने 6 विकिट 500 रन से भी कम स्कोर पर गवा बैठा है और अब भारत की रनो और पारी की हार सुनिश्चित नजर आ रही है अब देखना होगा कि क्या लॉट्स की तरह ही भारती टेलिंडर्स कुछ कमाल करके दिखा पाते हैं या नहीं बागी की तमाम खबरों के लिए आप बने रही है वन इंडिया के साथ